हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में हम बात करेंगे परीक्षा धाम पब्लिकेशन की मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा हेतु पंचायती राज एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था पुस्तक की। इसमें हम चर्चा करेंगे नगरपालिका परिषद, उनकी संरचना, गठन एवं कार्य के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आगे बात करेंगे नगरपालिका परिषद की पृष्ठभूमि के बारे में, परिचय के बारे में। फिर हम देखेंगे नगरपालिकाओं की संरचना। इसके बाद नगरपालिकाओं में चुनाव की चर्चा हम करेंगे। फिर सदस्यता के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए, नगरपालिकाओं का कार्यकाल कितना होता है, नगरपालिकाओं का आंतरिक गठन किस प्रकार से होता है। उसके बाद हम देखेंगे नगरपालिका के कार्य एवं अंत में हम चर्चा करेंगे नगरपालिका के आय के स्रोत कौन-कौन से होते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं नगरपालिका से। तो दोस्तों, किसी लघुत्तर नगरीय क्षेत्र के लिए नगरपालिका परिषद का गठन किया जाता है। दोस्तों, लघुत्तर का अर्थ होता है छोटे नगरीय क्षेत्र के लिए हम नगरपालिका परिषद का गठन करते हैं। मध्य प्रदेश में नगरपालिका अधिनियम 1961 है। इसका विस्तार संपूर्ण मध्य प्रदेश में है। दोस्तों, यह अधिनियम अर्थात नगरपालिका अधिनियम 1961 1 फरवरी उन्नीस सौ बासठ से मध्य प्रदेश में लागू हुआ। अब हम चर्चा करते हैं पृष्ठभूमि की। तो दोस्तों, नगरपालिकाओं का गठन अंग्रेजों के शासनकाल से प्रारंभ हुआ था। नगरपालिकाओं की संरचना से संबंधित अनेक अधिनियम पारित किए गए हैं, जिनमें प्रमुख निम्नलिखित हैं। पहला, पंजाब नगरपालिका अधिनियम 1911, फिर मद्रास जिला नगरपालिका अधिनियम 1920, फिर बिहार और उड़ीसा नगरपालिका अधिनियम 1922, उसके बाद बम्बई म्यूनिसिपल बोर्ड अधिनियम 1925 एवं अंत में बंगाल नगरपालिका अधिनियम 1932। अब हम चर्चा करते हैं नगरपालिका परिषद की संरचना की। दोस्तों, नगरपालिका परिषद निम्नलिखित से मिलकर बनी होती है। पहला, नगरपालिका क्षेत्र से अप्रत्यक्ष द्वारा निर्वाचित अध्यक्ष। यहाँ पर अप्रत्यक्ष कहने का अर्थ है अप्रत्यक्ष चुनाव द्वारा निर्वाचित अध्यक्ष से। फिर वार्डों से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा निर्वाचित पार्षद, जिनको हम और आप जैसी आम जनता मत के द्वारा चुनती है।
चार ऐसे व्यक्ति जो नगरपालिका प्रशासन में विशेष ज्ञान या अनुभव रखते हैं, इनका मनोनयन किया जाता है राज्य सरकार के द्वारा। दोस्तों, इनका चुनाव नहीं होता, राज्य सरकार अपने स्तर पर इनका मनोनयन कर देती है। नगरपालिका क्षेत्र में शामिल लोकसभा और विधानसभा सदस्य, फिर राज्यसभा सदस्य जो नगरपालिका क्षेत्र की मतदाता सूची में शामिल हों। तो इस प्रकार से पाँच प्रकार के सदस्यों से मिलकर नगरपालिका परिषद बनती है। अब हम चर्चा करते हैं नगरपालिका परिषद के चुनाव की। तो दोस्तों, प्रत्येक नगरपालिका क्षेत्रों को 20 से 40 वार्डों या परिषद क्षेत्र में विभाजित किया जाता है। तो दोस्तों, प्रत्येक नगरपालिका क्षेत्र को हम कम से कम 20 एवं अधिक से अधिक 40 वार्डों में विभक्त कर लेते हैं। वार्ड मेंबर अर्थात पार्षद का चुनाव उस क्षेत्र की जनता द्वारा प्रत्यक्ष मतदान से किया जाता है। दोस्तों, प्रत्यक्ष मतदान से तात्पर्य है ऐसा चुनाव जिसमें आम जनता, हम और आप मिलकर अपने प्रतिनिधि को डायरेक्ट चुनते हैं। अब हम बात करते हैं नगर पालिकाओं के अध्यक्षों का चुनाव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष होगा, यह राज्य सरकार पर निर्भर करता है। तो दोस्तों, हम पार्षदों का चुनाव डायरेक्टली करते हैं। अब अध्यक्ष का चुनाव हमारे द्वारा डायरेक्ट होगा या हमारे द्वारा चुने गए पार्षद अध्यक्ष का चुनाव करेंगे, इसका निर्धारण राज्य सरकार करेगी। नगर पालिका क्षेत्र की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या के अनुपात में स्थान आरक्षित होंगे और स्थानों की संख्या वही होगी जो उस क्षेत्र की जनसंख्या में इनका अनुपात या प्रतिशत होगा। आरक्षित स्थानों में एक बटे तीन स्थान, जिसमें सुरक्षित स्थान भी शामिल है, महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे तथा जिनका आवंटन चक्रानुक्रम में किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर चक्रानुक्रम कहने का तात्पर्य यह है कि जो स्थान महिलाओं को आरक्षित हैं, तो जिस क्षेत्र में एक बार महिला को आरक्षण दिया गया है, अगले चुनावों में उस क्षेत्र का परिवर्तन किया जाएगा, जिससे कि महिलाओं की सीट हर स्थान पर सुनिश्चित की जा सके एवं सभी प्रकार के प्रतिभागियों को प्रत्येक स्थान पर प्रतिनिधित्व करने का मौका मिले। राज्य विधि के माध्यम से अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए स्थान आरक्षित कर सकेगा तथा अध्यक्ष के लिए भी स्थानों को सुरक्षित करने का प्रावधान कर सकेगा, जिसका आवंटन भी चक्रानुक्रम में होगा। अब हम बात करते हैं सदस्यों के लिए योग्यताओं की। तो दोस्तों, नगर पालिका की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष है। सदस्यों की अयोग्यता संबंधी सभी विवादों का निपटारा करने के लिए राज्य विधानमंडल निर्धारित अधिकारी को नियुक्त करता है।
तो दोस्तों, आपके एग्जाम में प्रश्न आ सकता है कि नगर पालिका परिषद से संबंधित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवादों का निपटारा कौन करता है? तो आपका उत्तर होगा राज्य विधानमंडल द्वारा निर्धारित अधिकारी या राज्य विधानमंडल द्वारा नियुक्त अधिकारी के द्वारा सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवादों का निपटारा किया जाता है। अब हम चर्चा करते हैं नगर पालिकाओं के कार्यकाल की। दोस्तों, नगर पालिका अपनी प्रथम बैठक की तारीख से पाँच वर्ष के लिए बनी रहेगी, परंतु इसे समय से पूर्व भी भंग किया जा सकता है। भंग होने पर चुनाव छह माह के अंदर कराए जाना अनिवार्य होगा। यदि कार्यकाल छह माह से अधिक बचा है तो शेष कार्यकाल के लिए नगर पालिका का गठन होगा और कार्यकाल छह माह से कम बचा है तो चुनाव नहीं कराए जाएंगे। दोस्तों, इस पॉइंट में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि यदि नगर पालिका के पाँच वर्ष के कार्यकाल को पूरा होने में छह माह से अधिक का समय है और इस बीच नगर पालिका भंग हो जाती है तो नई नगर पालिका का चुनाव किया जाएगा एवं शेष कार्यकाल के लिए उसका गठन किया जाएगा। किंतु यदि नगर पालिका का कार्यकाल पाँच वर्ष पूरा होने में छह माह से कम का समय बचा है तो चुनाव नहीं कराए जाएंगे। अब हम चर्चा करते हैं नगर पालिका परिषद का आंतरिक गठन। तो दोस्तों, परिषद एक निर्वाचित निकाय है, इसमें अध्यक्ष होता है, उपाध्यक्ष भी होता है, मुख्य नगरपालिका अधिकारी अर्थात चीफ म्युनिसिपैलिटी ऑफिसर जिनको हम सीएमओ कहते हैं, यह भी शामिल होते हैं एवं विभिन्न समितियों के माध्यम से भी नगरपालिका अपना कार्य करती है। तो नगरपालिका परिषद का हिस्सा समितियां भी होती हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं परिषद की। दोस्तों, परिषद को नगर की जनप्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है क्योंकि इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा किया जाता है, जिनको हम पार्षद कहते हैं। पार्षदों से मिलकर परिषद बनी होती है। परिषद नगर पालिका की विमर्शकारी संस्था होती है। संपूर्ण नगर को चुनावों के लिए वार्डों में विभक्त किया जाता है। प्रत्येक वार्ड में वयस्क मताधिकार के आधार पर सदस्यों का चुनाव होता है, जिन्हें हम पार्षद कहते हैं। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के पश्चात महिलाओं के लिए एक तिहाई पद अर्थात एक बटे तीन पद आरक्षित या रिजर्व कर दिए गए हैं। परिषद का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। परिषद नगर पालिका का बजट पारित करती है। परिषद अपने कार्य संचालन के लिए समितियों का गठन करती है। परिषद अपने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं अध्यक्ष की। निर्वाचित पार्षद अपने सदस्यों में से निर्धारित अवधि के लिए अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। नगरीय चुनाव के पंद्रह दिनों के भीतर अध्यक्ष का चुनाव करना अनिवार्य होता है। अध्यक्ष नगर पालिकाओं की समस्त बैठकों को आमंत्रित करता है और उनकी अध्यक्षता करता है। अध्यक्ष परिषद की वित्तीय और कार्यपालन प्रशासन पर निगरानी रखता है। अब हम चर्चा करते हैं उपाध्यक्ष की। दोस्तों, निर्वाचित पार्षद अपने सदस्यों में से निर्धारित अवधि के लिए उपाध्यक्ष का चुनाव करते हैं। नगरीय चुनाव के पंद्रह दिनों के भीतर उपाध्यक्ष का चुनाव करना अनिवार्य होता है। अध्यक्ष की अनुपस्थिति में वह परिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं मुख्य नगरपालिका अधिकारी या चीफ म्युनिसिपैलिटी ऑफिसर सीएमओ की। दोस्तों, नगरपालिका सेवा में मुख्य नगरपालिका अधिकारी मुख्य अधिकारी होता है। यह प्रत्येक नगरपालिका या परिषद का प्रधान कार्यपालक अधिकारी होता है। मुख्य नगरपालिका अधिकारी की नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा की जाती है। दोस्तों, मध्य प्रदेश में सीएमओ की नियुक्ति MPPSC एग्जाम के जरिए होती है। यह नगरपालिका सेवा का सदस्य होता है, परंतु परिषद का अनुशासनात्मक नियंत्रण इस पर नहीं होता। परिषद इसे सस्पेंड नहीं कर सकती। यह नगर निगम में आयुक्त की भांति ही सरकारी कार्यों का संपादन करता है। अब हम बात करते हैं समितियों की। तो दोस्तों, नगर निगम की भांति नगर पालिका परिषद में भी अपने कार्यों की सुविधा के लिए समितियों का गठन करने का प्रावधान है। नगर पालिका अपने कार्यों को समितियों के माध्यम से ही संपन्न कराती है। नगर पालिकाओं में दो प्रकार की समितियों का गठन होता है। पहला संवैधानिक समिति, दूसरा गैर संवैधानिक समिति। पहले हम बात करते हैं संवैधानिक समिति की। तो दोस्तों, इनकी गठन प्रक्रिया नगर पालिका अधिनियम में वर्णित होती है। अब हम आते हैं गैर संवैधानिक समितियों पर। दोस्तों, इनका गठन नगर पालिकाएं अपनी आवश्यकता के अनुसार करती हैं। अब हम बात करेंगे नगर पालिका के कार्यों की। तो दोस्तों, नगर पालिका निम्न प्रकार के कार्य करती है। गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम चलाना, कमजोर वर्गों के हितों की रक्षा करना, सामाजिक एवं आर्थिक विकास से संबंधित कार्य करना, प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालयों की स्थापना करना, जन्म मृत्यु के आंकड़े एकत्रित करना, मातृ एवं शिशु कल्याण केंद्रों की व्यवस्था करना, प्राथमिक चिकित्सा केंद्रों की व्यवस्था करना, सार्वजनिक शौचालयों का प्रबंधन करना।
इसके बाद हम देखते हैं नगर पालिका के आय के स्रोत। दोस्तों, नगर पालिका भवन कर, पशुओं पर कर, नगर में आने वाले माल पर चुंगी कर, विज्ञापन कर, जल कर, विद्युत कर आदि आरोपित कर सकती है। अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में नगर प्रशासन संबंधित नियम व अधिनियम की। मध्य प्रदेश नगर निगम अधिनियम 1956, मध्य प्रदेश नगर पालिका अधिनियम 1961, मध्य प्रदेश नगरीय क्षेत्रों के भूमिहीन व्यक्ति अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी, मध्य प्रदेश वृक्षों का परिरक्षण अधिनियम 2001, मध्य प्रदेश नगरपालिका कामकाज संचालन अधिनियम 2005, मध्य प्रदेश नगरपालिका मोहल्ला समिति नियम 2011, ई कचरा प्रबंधन नियम 2016, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016, प्लास्टिक अपशिष्ट नियम 2016, जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016, निर्माण और विध्वंसक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016, मध्य प्रदेश आउटडोर विज्ञापन मीडिया नियम 2017, मध्य प्रदेश संपत्ति कर नियम संशोधन 2020। अब हम बात करते हैं एग्जाम हेल्प की, जिसमें हम देखेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख दिवस। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में आशा दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है, लाडली लक्ष्मी दिवस 2 मई, मध्य प्रदेश पर्यटन दिवस 24 मई, विमुक्त जाति दिवस 31 अगस्त, लोक सेवा दिवस 25 सितंबर, बेटी बचाओ दिवस 5 अक्टूबर, मध्य प्रदेश स्थापना दिवस 1 नवंबर, नगरीय निकाय दिवस 2 नवंबर, जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर। दोस्तों, यह सारे दिवस बहुत महत्वपूर्ण हैं, आप इनको जरूर याद रखने की कोशिश करें। अब हम चर्चा करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख वर्षों की। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में सड़क वर्ष 2005 में मनाया गया, बांस वर्ष 2010, महुआ वर्ष 2011, ट्रैफिक वर्ष 2011, कृषि उत्पादकता वर्ष 2011, सूचना प्रौद्योगिकी वर्ष 2013। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारे द्वारा बनाए जाने वाले वीडियोस किसी भी तरीके से आपके एग्जाम में आपकी सहायता करते हैं तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तियों तक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाएं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक प्राप्त कर सकते हैं एवं चैनल से जुड़कर उसका भी लाभ ले सकते हैं, जहां पर हम आपके लिए एग्जाम से रिलेटेड अपडेट्स, आपकी तैयारी के लिए पाठ्य सामग्री उपलब्ध करवाते हैं। तो दोस्तों लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, हमारा सपोर्ट करें। आपके सपोर्ट, आपके बढ़िया कमेंट्स को देखकर हमें और भी ज़्यादा वीडियोस बनाने का मनोबल मिलता है। तो लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, सीखते रहें और जल्दी से जल्दी अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। धन्यवाद।